नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बिहार में मिशन 35 की, भारतीय जनता पार्टी के नए प्लान की, अमित शाह की योजना की, और साथ में चर्चा करेंगे कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने एक दिन में दो बड़ी बैठकें की बिहार के ऊपर और नीतीश के साथ-साथ tejashwi yadav को निपटाने के लिए क्या प्लानिंग बनाई है, जिसमें मिशन 35 पर चलने के लिए किन-किन पार्टियों से गठबंधन की जरूरत है, जातीय राजनीति कैसी चल रही है, सोशल इंजीनियरिंग को किस तरीके से ढाला जाए, उत्तर प्रदेश से कैसे सबक लिया जाए, ये सारी योजनाओं पर, प्लानिंग पर चर्चा हुई और एक खाका तैयार हुआ है जिसके आधार पर अब भारतीय जनता पार्टी बिहार में चुनाव लड़ेगी और नीतीश के साथ-साथ tejashwi yadav को निपटाएगी। तो शुरुआत करते हैं भारतीय जनता पार्टी की बैठक से और दूसरी तरफ नीतीश कुमार की सरकार के मंत्रिमंडल के विस्तार से। एक तरफ नीतीश कुमार की सरकार का मंत्रिमंडल विस्तार हो रहा था तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली मुख्यालय में एक बैठक हो रही थी। भारतीय जनता पार्टी के बिहार इकाई के कोर कमेटी के साथ तीन भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेता बैठक कर रहे थे। उसमें एक अमित शाह थे, दूसरे JP Nadda थे और तीसरे थे BL Santosh, जो संगठन मंत्री हैं। अब इन तीनों ने एक बड़ी योजना बनाई भारतीय जनता पार्टी के बिहार यूनिट के कोर कमेटी के नेताओं के साथ। इन दोनों में बातचीत हुई और सड़क से सदन तक की रणनीति बनाई गई। इस बैठक में संगठन को मजबूत करने और बिहार में नीतीश की नई सरकार के खिलाफ आंदोलन करने की चर्चा हुई। डॉक्टर संजय जायसवाल ने भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व को बताया कि बिहार में हमारा संगठन मजबूत है और पहले की अपेक्षा काफी ज्यादा काम इस बीच किया जा चुका है। बिहार में चौहत्तर हजार बूथ हैं, जिसमें से तिरसठ हजार बूथों पर भाजपा ने अपने वॉलेंटियर तैनात कर दिए हैं, बूथ कमेटी तैयार कर ली है। यानी केवल ग्यारह हजार बूथ बचे हुए हैं जहां पर भाजपा को अकेले अपनी बूथ कमेटी तैयार करनी है, वॉलेंटियर तैयार करनी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के अभियान की शुरुआत बूथ लेवल से ही होती है। बूथ लेवल से शुरू करके पंचायत, ब्लॉक और फिर जिला स्तरीय टीम बनाई जाती है और फिर राज्य स्तरीय टीम को इसकी सारी जिम्मेदारी दी जाती है। यानी ग्यारह हजार बूथों के पर अब जोर शोर से अभियान चलाने का एक तरीका बताया गया। इस मीटिंग में दूसरी एक चर्चा हुई कि कैसे नीतीश कुमार और tejashwi yadav की सरकार को निपटाया जाए, यानी कि सरकार के खिलाफ कैसे माहौल तैयार किया जाएगा, क्योंकि ये बड़े स्तर की भारतीय जनता पार्टी के बिहार के कोर यूनिट के साथ बैठक थी केंद्रीय नेतृत्व का, इसलिए इसमें साफ तौर पर सारी चीजों पर डिस्कशन किया जाना था। इसमें अमित शाह ने सड़क से सदन तक का एक नारा दिया और मिशन 35 के लिए तैयार रहने को कहा गया। इसमें अमित शाह ने कहा कि अब भारतीय जनता पार्टी अगले चुनाव में 40 में से 35 सीटों पर कम से कम जीत दर्ज करेगी और इसके लिए सड़क से सदन तक की रणनीति तैयार करनी है। इसमें बूथ लेवल के अलावा दूसरी जो रणनीति तैयार की गई वो थी केंद्रीय योजनाओं को घर घर तक पहुंचाना और उसका जोर शोर से प्रचार करना, क्योंकि उत्तर प्रदेश में ये जो आजमाया गया रणनीति है उसको बिहार में भी लागू किया जाना है। इसकी चर्चा तो पिछले दिनों जब अमित शाह बिहार के दौरे पर थे और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के साथ बातचीत कर रहे थे उस समय भी की गई थी, उस बैठक में भी ये बताया गया था। इसलिए नीतीश कुमार थोड़े ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए थे अमित शाह के बिहार दौरे के बाद। इसमें भी इस बात की चर्चा की गई और बताया गया कि उत्तर प्रदेश में जो सरकारी योजनाओं के लाभ लेने वाले लोग थे उन्हें जातीय राजनीति से कोई मतलब नहीं था। उन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट किया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए वोट किया, वो भी विधानसभा चुनाव में। जब लोकसभा चुनाव की बात हो रही है तो उसमें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डायरेक्ट लोगों के जुड़े हुए हैं, उनको वोट देने की बात आएगी। तो इसलिए केंद्र की जो योजनाएं हैं, चाहे किसान सम्मान निधि हो जिसके तहत किसानों के खाते में डायरेक्ट फंड ट्रांसफर किया जाता है, दो हजार रुपया हर तीन महीने पर दिया जाता है, लेकिन उसके अलावा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कितने लोगों को मकान दिया जा रहा है और उस मकान देने में बिहार सरकार यानी jdu, राजद, congress आदि जो पार्टियां महागठबंधन की है, वो किस तरीके से लोगों को बरगला रही है, उसका तोड़ भी निकालना है। उन लोगों को बताना है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो आपके खाते में डायरेक्ट पैसा आ रहा है, ये congress के समय में नहीं आता था, ये राजद की सरकार के समय नहीं आता था। बिहार में जब थी तो ये जो केंद्र स्तर पर संयुक्त मोर्चा से लेके congress की सरकार के समय मीडिएटर हुआ करते थे, उनको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हटाया। इसलिए सवा लाख रुपए आपके अकाउंट में जो आते हैं वो डायरेक्ट पीएम मोदी के उन योजनाओं का परिणाम है जिसमें डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी प्रत्यक्ष तौर पर आपके खातों में पैसा भेजा जाता है। इस योजना का लाभ लेने वाले लोगों को बताया जाए कि ये जो घर आपको मिल रहा है वो घर बिहार सरकार नहीं दे रही है, बल्कि मोदी सरकार दे रही है, क्योंकि ये कंफ्यूजन हमेशा बना रहता है और इस पर चर्चा हुई कि इस कंफ्यूजन को दूर किया जाए, कि वहां के लोगों को बरगलाया ना जाए कि ये घर मकान बिहार सरकार दे रही है। उसी तरह उज्ज्वला योजना के अलावा जो राशन देने वाली बात है या फिर दूसरी जो केंद्रीय योजनाएं हैं, यहाँ तक कि मनरेगा जैसी योजनाओं के बारे में भी घर घर तक पहुंचाया जाए कि आपको जो खाते में पैसा दिया जा रहा है, आधार कार्ड से लिंक किया गया है, ये मोदी सरकार की नीति का परिणाम है। नहीं तो आपके बिचौलिए जो थे वो आपके पैसे खा रहे थे। यानी केंद्रीय योजनाओं के लाभ लेने वाले लोगों को ये बताया जाएगा और उन तक भारतीय जनता पार्टी की योजना को पहुंचाया भी जाएगा, बताया जाएगा कि मोदी क्या-क्या आपके लिए कर रहे हैं। ये दूसरे स्तर की रणनीति थी। तीसरे स्तर पर सड़क की जो रणनीति बनाई गई है उसमें यह भी कहा गया है कि नीतीश कुमार और tejashwi yadav की जो नई सरकार बनी है उस सरकार के भ्रष्टाचार को उजागर किया जाए। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता सड़क पर जाएंगे और हर एक ट्रायल के बाद ये बताएंगे कि lalu yadav का पूरा परिवार कैसे घोटालों में फंसा हुआ है, किस तरीके से jdu और आरजेडी congress की सरकार जो बनी है उसके 70% से ज़्यादा मंत्री दागी हैं। जो 17 मंत्री बनाए गए हैं राजद से, उसमें से 15 मंत्री दागी हैं, जिनके ऊपर आरोप ही नहीं लगे हैं बल्कि घोटाले का आरोप लगे हुए हैं। इसके साथ ही इस सरकार में जो जंगल राज रिटर्न्स की बात कही जा रही है उसको जोर शोर से प्रसारित प्रचारित किया जाएगा। और ये सड़क से सदन तक की रणनीति बनाई गई जिसमें बिहार यूनिट के सारे नेता भी शामिल थे। लेकिन इसके अलावा एक दूसरी बैठक भी हुई, उसमें सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व के नेता शामिल थे। उसमें अमित शाह नेतृत्व कर रहे थे, क्योंकि बिहार में नीतीश कुमार के पलटने के बाद वहां पर भारतीय जनता पार्टी को मजबूत स्थिति में लाना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह के लिए एक प्रतिष्ठा का विषय बन गया है। ये सवाल उठ रहा था कि कैसे पीएम मोदी और अमित शाह रणनीति में फेल हो गए, नीतीश कुमार के बार-बार पलटू रवैये को, उनके धोखेबाजी और विश्वासघात को समझ नहीं पाए। और एक बार होता तो बात अलग थी, लेकिन जब वो बार-बार ऐसा कर रहे थे फिर भी क्यों नहीं किया गया। इसलिए एक दूसरी रणनीति भी बनाई गई, ये है सोशल इंजीनियरिंग को लेकर बनाई गई रणनीति। इन लोगों ने इससे बिहार यूनिट के नेताओं को ज़्यादा जानकारी नहीं दी, लेकिन फिर भी लमसम जो खबरें आ रही है, जिस तरह के स्रोत आ रहे हैं, सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है, उसमें यह भी कहा गया कि यहाँ पर जातीय आधार पर वोट पड़ते हैं और इसको एक तरीके से देखा जाना चाहिए कि नीतीश कुमार, tejashwi yadav और congress, ये तीनों के गठबंधन, उसके साथ अगर चुनाव के समय तक कम्युनिस्ट पार्टियां इनके साथ रही तो ये सारे गठबंधन में एक कॉमन वोट बैंक है मुस्लिमों का। उसके अलावा ओबीसी में अगर तीन जातियां, बड़ी जातियों को देखें, यादव, कोयरी और कुर्मी, इन तीन जातियों में इन दोनों नेताओं की पैठ है। एक तरफ tejashwi yadav, यादव वोटर को अपने पास ला पाते हैं, तो दूसरे जब तरफ नीतीश कुमार कोयरी और कुर्मी को अपने साथ रखते हैं। लेकिन इसके अलावा भी 30 ओबीसी की जातियां हैं, यानी टोटल बिहार में 33 ओबीसी की जातियां हैं, उसमें से तीन बड़ी जातियों पर इनका प्रभाव है। 30 जो दूसरे छोटे-छोटे जातियां हैं जिनका जनसंख्या बहुत ज़्यादा नहीं है, उनके ऊपर भी ध्यान दिया जाना चाहिए और उनको ये बताना चाहिए कि आपका प्रतिनिधित्व भारतीय जनता पार्टी में ही मिल सकती है, इन पार्टियों में नहीं मिल सकती है, क्योंकि इन पार्टियों में पहले से ही ओबीसी की कुछ जातियों ने वर्चस्व बना रखा है। इसलिए इस पर भी चर्चा की जानी चाहिए। उसी तरीके की चर्चा ईबीसी, जो 100 से ज़्यादा ईबीसी की जातियां हैं और साथ ही एससी और एसटी की जातियों के लिए भी की गई। ये पूरा सोशल इंजीनियरिंग को देखा गया और फिर अंतिम में एक गठबंधन की रणनीति भी बनाई गई। उस गठबंधन की रणनीति में तय किया गया कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में दो बड़ी पार्टियां सपा और बसपा है, उन दोनों से अलग भारतीय जनता पार्टी ने उन दोनों से अलग भारतीय जनता पार्टी ने एक रणनीति बनाई थी। उस रणनीति में छोटी पार्टियों को जोड़ने का एक आधार तैयार किया गया था। 2017 में ओम प्रकाश राजभर को जोड़ा गया, अपना दल भारतीय जनता पार्टी के साथ रही और जब ओम प्रकाश राजभर बाहर आ गए तो निषाद पार्टी के साथ गठबंधन किया गया, साथ ही अपना दल को अपने साथ जोड़े रखा गया। उसी तरह से बिहार में भी इन महागठबंधन की पार्टियों के अलावा और उसके अंदर भी एक पार्टी की बात हुई थी, लेकिन महागठबंधन की पार्टियों के अलावा कुछ दूसरी पार्टियां हैं, उसको अपने साथ लाने की कोशिश की जानी चाहिए। उसमें एक बड़ा नाम आया रामविलास पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी की। नीतीश कुमार के कारण चिराग पासवान और पशुपतिनाथ पारस के बीच दूरियां बढ़ी थी, क्योंकि पशुपतिनाथ पारस इस बात को बार-बार उठा रहे थे कि क्यों गठबंधन से बाहर चिराग पासवान गए, जिसके कारण लोजपा चुनाव में हार गई। लेकिन नीतीश कुमार के कारण ही भारतीय जनता पार्टी के करीबी होने के बावजूद चिराग पासवान साथ में नहीं आ सके और अब नीतीश कुमार बाहर हैं तो चिराग पासवान और पशुपतिनाथ पारस के बीच संबंध बेहतर कराया जाना चाहिए। इसके लिए भारतीय जनता पार्टी अंतिम तौर पर कोशिश करेगी, लेकिन अगर ये दोनों एक साथ नहीं आते हैं तो भी ये चुना जाएगा कि पशुपतिनाथ पारस के साथ जाने में ज़्यादा फायदा है या फिर चिराग पासवान के साथ। हो सकता है चिराग पासवान के साथ ही भारतीय जनता पार्टी गठबंधन करे। और सबसे ज़्यादा जरूरी ये है कि चाचा भतीजे की जोड़ी को एक प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश की जाएगी कि एक बिहार की राजनीति करे, एक दिल्ली की राजनीति करे, और इसके लिए जो भी हो सकता है दोनों के साथ बातचीत भी की जाएगी। एक दूसरे नेता और हैं पप्पू यादव। पप्पू यादव की जनाधिकार पार्टी इस बीच बिहार में अपना आधार बनाने की कोशिश कर रही है, लेकिन उनके सबसे बड़े प्रतिद्वंदी tejashwi yadav हैं, राजद है, क्योंकि दोनों का बेस वोट जो है वो यादवों का है, इसलिए पप्पू यादव किसी गठबंधन में जा भी नहीं पाते और उस गठबंधन में न जाने के कारण अकेले दम पर वो चुनावों में कोई बेहतर परफॉर्मेंस नहीं कर पाते हैं। भारतीय जनता पार्टी इसका ऑब्जर्वेशन कर रही है और इसलिए पप्पू यादव के साथ संपर्क करने की भी बात हुई, क्योंकि पप्पू यादव महागठबंधन में नहीं जा सकते हैं।
tejashwi yadav उन्हें अपने साथ ले भी नहीं सकते हैं, क्योंकि दोनों अगर एक ही साथ आएंगे तो पप्पू यादव के अपनी पार्टी बनाने का कोई मतलब नहीं रह जाता है, क्योंकि पहले भी वो राजद के नेता रह चुके हैं और कन्फ्लिक्ट के कारण ही वो बाहर आए और अपना बेस बनाने की तैयारी कर रहे हैं, कार्यकर्ताओं से मिलजुल रहे हैं, इसलिए उनसे भी बातचीत की जाएगी और साथ ही मुकेश सहनी को भी साथ लाने की कोशिश की जाएगी। हालांकि सहनी और भारतीय जनता पार्टी के बीच इस बीच टकराव ज़्यादा हो गया और उनकी पार्टी के नेता चले आए थे भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन फिर भी समीकरण जो बदले हैं उसमें उनके लिए महागठबंधन में किसी भी उम्मीद से मना किया जा सकता है, क्योंकि वहां पर जाने का मतलब है कि भीड़ भाड़ बढ़ाना और सात पार्टियों के महागठबंधन में सीटों को लेकर ऐसे ही तानातानी चलेगी जिस तरीके से मंत्रिमंडल में चली है। इसलिए ये बड़े स्तर पर प्लानिंग भी की गई कि इन नेताओं के साथ संपर्क किया जाए और चुनाव के पहले एक नए एनडीए गठबंधन की तैयारी की जाए। इसमें एक और नाम जुड़ा है जीतन राम मांझी का भी, क्योंकि जीतन राम मांझी अभी तो महागठबंधन में इसलिए शामिल हुए हैं क्योंकि उनको एक मंत्री पद चाहिए, लेकिन चुनाव के समय ये लगभग तय है कि महागठबंधन में उन्हें सीटें सम्मानजनक नहीं दी जाएगी। जैसे मंत्रिमंडल के लिए वो बार-बार कह रहे थे कि उन्हें दो मंत्री चाहिए, लेकिन एक ही मंत्री पद दिया गया, वैसे ही चुनाव के समय दिया जाएगा। इसलिए जब वो परिस्थितियां बदलेगी तो उनको भी साथ में लाया जाएगा और दलित, ईबीसी, सवर्ण, ये सारे गठबंधन मिला के नीतीश कुमार और tejashwi yadav को निपटाने की कोशिश की जाएगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।